Hello everyone, welcome to Global Online. तो स्टूडेंट्स, ugc की तरफ से scholarship 2022 का नोटिस जारी कर दिया गया है एंड यहाँ पे सबसे अच्छी बात यह है कि इस बार ugc ने चार बड़ी scholarship की अनाउंसमेंट की है। सो, क्या है ये स्कॉलरशिप्स, किस तरह से आप इसका बेनिफिट उठा सकते हो, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। एंड मैं बता दूं कि ये scholarship में हर महीने आप लोगों को कम से कम 5000 एंड ज्यादा से ज्यादा 36,000 रुपीज मिल सकते हैं। सो, क्या इसकी eligibility है, क्या क्या कंडीशंस ugc ने सभी के सामने रखी हैं, किस तरह से आप अप्लाई कर सकते हो, ये सारी की सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। साथ ही हर एक scholarship का अलग से eligibility क्राइटेरिया है एंड साथ ही हर एक scholarship में अप्लाई करने का लिंक भी मैं आप लोगों को साथ में प्रोवाइड करवाऊंगी। तो आप लोग इस वीडियो को जरूर देखिएगा, हर एक चीज को नोट जरूर कीजिएगा। सो मेन कंटेंट पे जाने से पहले आपको फटाफट से एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं ये देना चाहती हूँ कि अगर आप लोग एनटीए ugc net paper की तैयारी कर रहे हो तो आपको पता होगा कि पेपर वन जो है कॉमन पेपर होता है सभी एस्पिरेंट्स के लिए एंड इसमें हम लोग बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। सो, अभी एग्जाम में थर्टी टू फोर्टी डेज बाकी हैं। सो, इस समय में आप लोगों की पेपर वन की तैयारी अच्छे से हो, इसके लिए Global Online की टीम आपके लिए लेकर आई है thirty days guaranteed selection crash course. ये क्रैश कोर्स का बेनिफिट ये है कि हम आपको हिंदी एंड इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में पेपर वन का ये क्रैश कोर्स प्रोवाइड कराते हैं, जिसमें कि हम टोटल टेन यूनिट्स या थर्टी डेज में आपको कवर कराएंगे। इसमें आपको टेन यूनिट्स के कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं, जिसमें कि हमारा major focus important and most repeated topics पर है। साथ ही मुश्किल से मुश्किल टॉपिक यहाँ पे हम स्मार्ट एंड शॉर्ट ट्रिक्स के साथ आपको समझाते हैं एंड साथ ही आपको गारंटी देते हैं कि अगर किसी टॉपिक में अभी तक आपको कंफ्यूजन था वो भी आप लोग बहुत इजीली समझ जाओगे। इसके साथ ही इन वीडियो लेक्चर्स में एंड इस complete course में आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलेंगे जो कि गारंटीड है। साथ ही किस तरह से इन क्वेश्चंस को आप स्मार्ट ट्रिक्स के साथ कम समय में सॉल्व कर सकते हो, ये सब चीजें हम यहाँ पे आपको बताने वाले हैं। तो इस क्रैश कोर्स को ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आपको व्हाट्सएप की हेल्प से कांटेक्ट करना होगा एंड इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस पे करनी है, वो भी सिर्फ थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज। तो जल्दी से इसको ज्वाइन कीजिए एंड अपना जेआरएफ का ड्रीम आप थर्टी टू फोर्टी डेज में पूरा कर सकते हो। सो, यहाँ पे देख सकते हो ये ugc का नोटिस है, इसमें इन्होंने बोला है four ugc scholarships open for applications direct links. So हर एक चीज के डायरेक्ट लिंक यहाँ पे मिले हैं एंड स्कॉलरशिप्स के लिए ugc से रिलेटेड scholarship के लिए आप इनकी ऑफिशियल साइट है, इस पे विजिट करते रहा कीजिए। आज की जो मैं आपको scholarship बताने वाली हूँ वो हालांकि इस लिंक पे आपको नहीं मिलेगी, उसके लिए सेपरेट लिंक है जो कि मैं आपको आगे बताने वाली हूँ। एंड इसमें अप्लाई करने का, करने की Last Date है thirty first October twenty twenty two. So अभी आपके पास काफी समय है, लेकिन बिल्कुल लास्ट डेट्स के भरोसे मत बैठिएगा, आप लोग जल्दी से इसमें अप्लाई कर सकते हो। अभी स्कॉलरशिप्स के नाम है, पहली है Ishan Uday special scholarship for the north eastern region, दूसरी है PG Indira Gandhi scholarship for single girl child and तीसरी scholarship है PG scholarship for university rank holders and last scholarship का नाम है PG scholarship for SC ST students pursuing professional courses. तो देखते हैं कौन-कौन इसमें एलिजिबल है। तो सबसे पहले बात करते हैं ishan uday scholarship की। ये है special scholarship scheme for north eastern region. इसमें यहाँ पे ये बोला गया है कि as per the guidelines issued the distribution of slots amongst the northeastern states will be done on the basis of the population census. A total of 10,000 scholarships will be awarded every year under this. So इस स्कीम के अंदर हर साल दस हजार स्टूडेंट्स को scholarship मिलती है। तो देखते हैं कितनी scholarship है इसमें। सो, इसकी eligibility क्या है, ये नॉर्थ ईस्ट स्टेट से होने चाहिए आप। Applicants whose final, uh, annual income does not exceed 4.5 lakh per annum, जिनके पेरेंट्स की सालाना जो इनकम है वो 4.5 लाख से कम है या इतनी है, सिर्फ वही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एंड दूसरी कंडीशन ये है कि नॉर्थ ईस्ट स्टेट से आप होने चाहिए। दस हजार लोगों का यहाँ पे सिलेक्शन होना है। सो अगर आप ये eligibility क्राइटेरिया को सेटिस्फाई करते हो तो जरूर अप्लाई कीजिएगा। इसमें देखते हैं आपको कितना स्टाइपेंड मिलेगा। सो 5400 पर मंथ मिलेगा अगर जनरल डिग्री कोर्स है, एंड 7800 पर मंथ मिलेगा फॉर टेक्निकल, मेडिकल, प्रोफेशनल या फिर पैरामेडिकल कोर्स अगर आप लोग करते हो। तो देख सकते हो जनरल डिग्री अगर जैसे बीएससी, बीए, बीकॉम इस तरह की जनरल डिग्रीज कर रहे हो तो 5400, एंड कोई प्रोफेशनल कोर्स है, टेक्निकल, मेडिकल या पैरामेडिकल कोर्सेज हैं तो आपको 7500 पर मंथ यहाँ पे इसके अंडर scholarship मिलेगी। तो ये बहुत अच्छा अमाउंट है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने ऐड कर दिया है। जो पहला लिंक आपको मिलेगा आपको उस पर क्लिक करना है एंड डायरेक्ट आप, अ, नोटिफिकेशन पे जाओगे एंड वहीं से अप्लाई भी कर सकते हो। दूसरी scholarship है PG Indira Gandhi scholarship for single girl child. So female applicants के लिए है जिन, अ, applied for post graduation degree. इसमें ये कंडीशन है, एक तो सिंगल गर्ल चाइल्ड होने चाहिए आप, एंड अगर आपकी, अ, अंडर ग्रेजुएशन हो चुकी है, ग्रेजुएशन आपकी हो चुकी है, आप पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहते हो तो आप लोगों को ये scholarship मिल सकती है at a UGC recognised university and are in their first year can be applied for the scholarship. अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन के फर्स्ट ईयर में हो तभी आप इसको अप्लाई करते हो तो ही आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। अगर आपका सेकंड ईयर चल पड़ा है तो आपको इसका बेनिफिट नहीं मिल सकता। No other additional grant will be payable. ठीक है। Eligibility female applicants who have applied for post graduation degree at UGC recognized university and in the first year. ठीक है, सो UGC recognized university ही होनी चाहिए, नहीं है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हो।
स्टाइपेंड इसमें यहाँ पे क्या है, under this students would be given 36,200 per annum, यानी कि एक साल में आपको 36,200 रुपए मिलेंगे। एंड हर साल 3,000 फ्रेश स्कॉलरशिप्स जो है वो मिलती है, यानी कि हर साल 3,000 लड़कियों को ये scholarship मिलती है। तो अगर स्टूडेंट, जैसे कि इसकी Last Date भी देख सकते हो आप लोग, 31 अक्टूबर है। सो अगर अभी तक आप लोगों ने अपने पोस्ट ग्रेजुएशन में एडमिशन नहीं ली है, आप लोग इसके बारे में अभी प्लान कर रहे हो, तो इस चीज को ध्यान में रखिएगा कि ugc रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी होनी चाहिए एंड फटाफट से इसको अप्लाई जरूर कर दीजिएगा। ऑनलाइन अप्लाई करना है, उसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। पोस्ट नंबर 2 जो होगी उस पर आपने अप्लाई करना है। थर्ड scholarship है यहाँ पे PG scholarship for university rank holders for first and second rank holders. So जो भी, जब भी आपने ग्रेजुएशन की है, अगर ग्रेजुएशन के समय आपका फर्स्ट या सेकंड रैंक है आपके यूनिवर्सिटी में, तो ही आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हो। The students will have to submit proof of their merit position at the undergraduate level as well as their admission to postgraduate courses. तो आप लोगों को प्रूफ देना है कि यस आप सेकंड या, अ, फर्स्ट पोजीशन पे आए हो एंड आपने पोस्ट ग्रेजुएशन में एडमिशन ले लिया है, इस चीज की भी आपको वहां पे प्रूफ देना होगा जब आप फॉर्म फिल करोगे। तो अगर ये सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी हैं तो फटाफट फॉर्म फिल कर दीजिए, नहीं रेडी है तो 31 अ, अक्टूबर तक आपके पास समय है, आप तब तक इसमें अप्लाई कर सकते हो, डॉक्यूमेंट्स अपने रेडी रख सकते हो। Eligibility है students who secured first and second, ठीक है, वही चीज है यहाँ पे बताई हुई। इसमें आपको मिलेंगे 3100 rupees per month for the period of 2 years, that is full duration of PG courses. So post graduation 2 साल की होती है, इसमें आपको हर महीने 3100 रुपए गवर्नमेंट देगी। तो ये कितना अच्छी scholarship है, आप जल्दी से इसका बेनिफिट उठा सकते हो। इसमें अलग से यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया है कि हर साल कितने लोगों को ये scholarship मिलती है, बस आप लोग अप्लाई जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट है, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। थर्ड लिंक जो होगा वो थर्ड scholarship का है। लास्ट scholarship है post graduation scholarship for S T S C students. The scheme has been intimate, uh, initiated keeping in view the social background of the candidate from deprived section of society. यानी कि सिंपल सी चीज है कि अगर आप लोग एस टी एस सी हो एंड आप, आप लोग पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहते हो, प्रोफेशनल स्टडी करना चाहते हो, जैसे कि engineering and technology, management, pharmacy, कहीं पे भी इंडियन यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूशन या कॉलेज से कोई भी ऐसा प्रोफेशनल कोर्स मेडिसिन वगैरह से रिलेटेड आप करते हो एंड आप S C S T category से बिलोंग करते हो, तो ही आपको ये scholarship मिलेगी। इस scholarship में students in M E and M Tech courses will receive 7800 per month. ये बहुत ही अच्छा एक स्टाइपेंड मिल रहा है S C S T students को। सो 7800 रुपीज पर मंथ आपको मिलेंगे and students enrolled in their courses In other courses will receive 4500 rupees per month. तो यहाँ पे देख सकते हो कितना अच्छा ये कोर्स आप लोगों के लिए गवर्नमेंट ने लाया है, कितनी अच्छी scholarship गवर्नमेंट ने लाई है। सो, इसको अप्लाई करने की Last Date भी है 31 अक्टूबर। इसके लिए भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, तो जरूर उस लिंक को देखिएगा एंड अप्लाई जरूर कीजिएगा। इसी के साथ स्टूडेंट्स ugc NET पेपर 2 आपको पता है कि ये हमारा सब्जेक्ट रिलेटेड पेपर होता है। सो, इसका कंप्लीट स्टडी मटेरियल हम आपको देते हैं, वो भी बिल्कुल अपडेटेड है, बिल्कुल गारंटी के साथ आपको मिलता है। इस स्टडी मटेरियल में आपको फुल सिलेबस नोट्स मिलेंगे, यानी कि पेपर 2 की 10 यूनिट्स हम कवर कराएंगे। साथ ही मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज आपको मिलते हैं जो कि एज इट इज एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं। सो टोटल 20 सब्जेक्ट्स की लिस्ट आपके सामने है। इसमें से जो भी, जो भी आपका पेपर 2 का सब्जेक्ट है उसको यहाँ पे चेक कीजिए एंड स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप की हेल्प से कॉन्टैक्ट कीजिए। इसका सबसे अच्छा बेनिफिट एक ये है कि इसको आप लोग सिर्फ एक ही बार फीस पे करनी है एंड लाइफ टाइम यूज कर सकते हो। इसके लिए आपको एक बार फीस पे करनी है, वो भी सिर्फ 1500 रुपीज। तो जल्दी से इसको ज्वाइन जरूर कीजिए एंड आई होप आज की ये वीडियो आपको पसंद आई है। अगर इन scholarship से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है आपको, तो जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिले हैं उसमें हेल्पलाइन नंबर्स भी हैं, आप उन पे भी कांटेक्ट कर सकते हो या फिर आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं डेफिनेटली आप लोगों की हेल्प करूंगी। So thank you so much for watching this video and I wish you.